जिसके अंदर इस चार टॉपिक्स को पढ़ेंगे क्लासेज और अब्जेक्ट्स, एब्स्टेक्शन और एन्कैप्सुलेशन, इन्हेरिटेंस, मैथड ओवर्राइडिंग और पॉलिमॉर्फिजिम यह जो शुरू में मैंने बताया था कि object oriented programming के 6 important concepts हैं उसी को इसमें detail में बताया हुए unit 2 में classes and objects दो आपके यह हो गए, f section and encapsulation दो यह हो गए, 4 inheritance, 5 और volumorphism छे तो इस 6 concepts जो हमने बताया, first unit में discuss किया, उसी को detail में यहां पे discuss किया हुआ है जो object क्या होता है, object real world entity है, ठीक है, और real world entity है, जो भी होती है, उसका state and behavior होगा तब ही हम उसको बोलेंगे object, तो object को कैसे कैसे आप define कर सकते हैं, first definition हो गया, object is a real world entity, second object is a runtime entity, third object is an entity, which has state and behavior, and fourth object is an instance of a class, यह चारो चीज़े, और यहां पे चारो को definition के तरह से आप use कर सकते हो, एक साथ भी लिख सकते हैं, आप, अलग अलग अप पॉइंट में भी लिख सकते हूँ, ठीक है, real world entity, runtime entity, और essay entity, जिसमें state and behavior हो, और साथ में object क्या है, instance है class का, तो यह है object, second class, class क्या बताता है, group of objects, जिसमें common properties हो, या group of object के अलावा क्या हो था, blueprint, जिसमें, जिससे हम, essay blueprint, जिससे हम object को create कर सकते हैं, ठीक है, logical entity है, और class के अंदर हमारे क्या होता है, data member, data member होता है class के अंदर, और member functions भी बोलते हैं, या methods भी बोलते हैं, इसको, data member and member functions, या data member and methods, अब class को declare कैसे करते हैं, class को declare करने के लिए हमारे परस क्या है, class keyword का use करते है, class keyword, लिखना है, आपको class class class, then space, उसके बाद उस class का नाम, जो आप class का नाम रखना चाहते हो, और इसका यहां पर यह bracket स्टार्ट होके, यानि कि इसकी body स्टार्ट हो रही है, जिसके अंदर क्या होगा, field होगा और method होगा, यानि कि data members and member functions होगे, तो यह है हमारे class का syntax, class को कैसे declare करते है, इसके बाद abstraction, abstraction का जैसे मैंने बता था, abstraction का एक process है, जिसमें हम क्या करते हैं, इसको हाइड करते हैं, और सिर्फ functionality को सो करते हैं, किसको सो करते हैं, किस से हाइड करते हैं, यूजर से, आप जो भी coding करोगे, आप एक वेबसाइट बना रहे हो, तो वेबसाइट पर जो functionality है, आउट जो coding आपने की है, जो आप logic लगा रहे हो, तो यूजर से हाइड रहेगा, है न, तो abstraction, abstraction को कैसे अचीव कर सकते हैं, interface के थुरू 100% कर सकते हैं, और abstract classes के थुरू 0-100% कर सकते हैं, अब इसमें दिखिए, जावा में जो abstract, एक abstraction के लिए क्या था, abstract class, है न, abstract class के थुरू सकते हैं, तो abstract class होता है, एक class होता है, जी normal class जो होता है, वैसे class होता है, उसके अंदे, आगे, जो class क नाम होता, उसके यागे हम लगा देते है, keyword abstract, ठिक है, तो उसको abstract class बोला जाता है, और इस class में abstract or non-abstract method दोनों हो सकते हैं, abstract or non-abstract method के क्या मतलब है, जो आप methods बनाऊगे, उस method से पहले abstract keyword लगा भी सकते हो और नहीं भी लगा सकते हो ठीक है, it needs to be extended and its methods implemented, it cannot be instantiated instantiated के क्या मतलब होता है, object को initialize करने की जुरुत नहीं है इसमें कुछ points हैं जो आपको याद रखने हैं, जैसे abstract class must be declared with an keyword, क्यों से keyword? abstract जो भी class आप declare करोगे और abstract class आपको बनाना है तो उसके लिए keyword उसके लिए उसके लिए पड़ेगा abstract abstract class में क्या abstract और non-abstract method दोनल हो सकते हैं, जो आप functions उसमें बनाऊगे, तो functions को functions के आगे abstract लिख भी सकते हो, और abstract नहीं भी लिख सकते हो, अगर आप abstract लिखते हो keyword तो आपका abstract method हो जाएगा, और नहीं लिखते हो तो non-abstract method, normal then इसके बाद, it cannot be instantiated, इसको initialize नहीं कर सकते, it can have constructor and static method also, जो आपका abstract class है, वैसे normal class में भी होते हैं constructor, तो abstract class में भी constructor हो सकते हैं, और static method हो सकते हैं, it can have final method, which will force the class not to change the body of the method, अब final method का मतलब, यह कोई ऐसा method होगा, जिसके आगे हम final keyword लगाएंगे, तो final method बन जाएंगे, उसका use क्या होगा, उसका use होगा, कि वो help करेगा, जो आपका sub class है, वो body, जो में बोडी है, उसमें कोई method है, उसमें कोई changes वो ना कर पाएंगे, encapsulation, encapsulation क्या है, एक single unit में data member और member functions, नानी कि states and behavior को encapsulate करना, एक single unit में अब चीज़ों को encapsulate, wrap कर देते हैं, just like in real world में, जो हम encapsulate होते हैं, उस तरीके से, अब data members क्या होगे, variables होगे, methods क्या होगे, जो उसके functions है, behavior होगे methods, inheritance, inheritance क्या होता है, कि multiple classes जब आपके पास होते हैं, और एक class की properties, दुसरे class में use होती है, उसको हम inheritance बोलते हैं, जो main class उसको parent class बोलते हैं, और जिस parent class जहां पर inherit हो रही हैं, उसको बोलते हैं, derived class या child class, तो idea क्या है, हम उसलोब inheritance हम use करते ही क्यों है, तो idea क्या है, just to create new classes, that are built upon existing classes, existing classes हैं, उससे, उस ही का use करके new classes कुछ हम बनाएंगे, और जो already जो existing properties हैं, उसके साथ कुछ additional properties भी उसमें हम डाल सकते हैं, when you inherit from an existing class, you can reuse methods and fields of parent class, वो reuse कर सकते हैं, तो code reusability का भी इसमें use होता है, और inheritance एक relationship को represent करता है, और उसका type क्या होता है, एक relationship का type है, is our relationship, एक होता है has our relationship, और होता है is our relationship, जानी की parent-child relationship, आपको question ऐसे भी आ सकता है, method overriding के लिए, दुसरा code reusability के लिए, जो already जो parent class में code है, उसको reuse कर सकते हैं, तो code reusability हो गया, method overriding, जो already हमारे method जो बने हुए हैं, उसको हम next class में, जो child class है, उसमें use कर लेंगे, तो override हो गया, ठीक है, और इस overriding के तुरू अचीव होगा हमारा runtime polymorphism, अचीव हो जागा, इन inheritance में कौन-कौन से terms होते हैं, class होगा, sub class होगा, जो main class होगा उसको parent class भी बोलते हैं, base class बोलिए, जो sub class होगा उसको child class या derived class बोल सकते हैं, तो यह super class और parent class जो main class से उसको बोल रहे हैं, reusability यानि code को reuse कर रहे हैं, data members हैं, उसको reuse कर रहे हैं, जो methods हैं, उसको reuse कर रहे हैं, तो इसके लिए term यूज करते हैं, reusability, अब जैसे class में बता है, class कैसे declare होता है, उसी तरीके से हमारा inheritance, तो inheritance में क्या use होता है हमारा class, sub class का नाम, extends super class का नाम, for example अगर आपके पास एक class है, class है a class है, ठीक है, यह main class होगे हमारा parent class, और इसको inherit करना है हमें, a1 में, तो उसके लिए हम क्या लिखेंगे, class keyword, a1, इसके बाद लिखेंगे extends, extends, यहां पर देख रहा है, extends, extends किसको extend करेगा, class A को, extends A, अब यहां पर इसका main class होगा, उसका नाम क्या होगा, super class का नाम जो भी है, अब इस example में अगर यह, जो मैं यहां लिख रहाता है, अगर fit करें तो यह हो जागा, sub class क्या होगया, a1, जो क्लास a1 extends super class, super class कुन सा था, a, class a1 extends a, और उसके बाद, जो a वाली जो properties हो तो यहां पर already आई जाएगी, और कुछ नई चीज़े यहां पर बनानी हो, यहां पर आप दा सकते हैं, कितने टाइप होते हैं, C++ में और Java में, थोड़ा डिफरेंस होता है, इसमें तीन Java में, तीन इनरेटेंस का हम यूज करते हैं, एक होगय सिंगल, सिंगल लेवल भी आप बोल सकते हो, इसमें एक Parent Class होता है, और एक Parent Class से एक Child Class में, परपर्टीस को इनहेरेट करते हैं, जोगे, सिंगल लेवल, अब यह एरो का ध्यान रखना है Parent Class है, उदर के साइड एरो होगा हमें साथ, एक होता Multi-Level, एक Parent Class, और एक parent एक चाइल्ट में जाएगा और एक चाइल्ड क्लास से फिर next लेवल प्यानी की सब चाइल्ड क्लास में जाएगा ulti level मुल्टी पलबेल मुल्टीफल एक होता हाईरेकल हाईर कं yemला हाईरी जास एक elect क्लास बट मुल्टीफल चर्ट क्लास, दो, तीन, चार, पांच यतने चाइड काल प्राना है, एग्जामपल के लिए एनिमल एक क्लास हो गया, उसका चाइड क्लास हो गया, डोग, कैट, लोएन, इस तरीके से आप हाईरिकल इंहरिटेंस को बता समया, इसके अलावा आप लोगों ने सुना होगा मल्टीपल तो मल्टीपल इंहरिटेंस हमारे जावा में यूज नहीं होता, मल्टीपल इंहरिटेंस, मल्टीपल इंहरिटेंस यूज करने के लिए कुछ एडिशनल कंसेप्स का हैल्प लेना पड़ता है, जैसे यह मल्टीपल और यह हाईब्रीड, तो हाईब्रीड और मल्टीपल यह हम generally use नहीं करते हैं उसके लिए कुछ additional concepts का help नेना पड़ता है इसके बाद है method overriding method overriding method मतलब confusion नहीं नहीं method function को ही हम method बोल रहे हैं जो functions हम use करते हैं भी बनाते हैं function programming में उसको method बोला गया method overriding क्या हो गया if subclass नहीं कि child class has same method the child class में same method है same method का मतलब जो parent class में method है same method अगर child class में भी है उसको में बोलेंगा method overriding for example जो यहां पर था एक class A है इसमें हमने method दे दिया eat method हो गया और यह automatic class B में तो आ जाएगा ठीक है लेकिन automatic जो अल्रेड़ी यहां पर eat के अंदर जो भी हम code को coding कर रहे हैं इस function के अंदर को अवर्राइड करना तो हम क्या करेंगे फिर से यहां पर सेम नाम से function बनाएंगे से function यह बनाएंगे यह जरूरी नहीं के इसके अंदर जो कोडिंग कर रहे हैं वह यहां पर जो कोडिंग थी वह सेम है तो यह हो गया function overriding override कर दिया जो पहले जो चीज़े उसमें थी जो प्रोपर्टीस थी जो फंक्शन फंक्शनालिटीस थी उसको override कर दिया उस method को तो यह हो गया method overriding अचिक है अब इसके use क्या है method overriding का to provide specific implementation of method which is already provided by its super class जिसे पहले देखा पहले आपने method उपर था उसके जो भी behavior या फंक्शनालिटीस थी उसको यहां पर नीचे override कर दिया चेंज कर दिया इसके पहले वाले में ले लिया इट का फंक्शन लिया था इट में ले लिया क्या क्या औरेंज या एपल या कुछ भी ले लिया तो इसका नीचे जो सब ना करके override करके हम नई चीज़े एड़ कर रहे हैं कि हम क्या चीप करेंगे runtime polymorphism अब polymorphism, polymorphism मतलब इस दो वर्ट से बनाया है poly and morphs यानि कि many forms polymorph मतलब many morph मतलब forms जिस चीज के एक से ज़्यादा forms हों उसे बोलेंगे polymorphism दो टैप की polymorphism होते हैं जावा में पहला होता है compile time और दूसरा होता है runtime time compile time जो होता है वह यह जब compile करते हैं program को उस time पर compile time polymorphism और run जब कर देंगे उसको compile करने के बाद तो run time उस time जो binding होगी और runtime polymorphism होगे तो यह दो basic types हैं polymorphism के यह आपको दिहाना compile time and runtime इसके बाद we can perform polymorphism in Java by method overloading and method overriding यह आप फिर अरेड़ी ने बताया हुआ कि यह दो important concepts में है method overloading और overriding का यूज करके polymorphism achieve कर सकते हैं Java में perform कर सकते हैं जावा में गर हम if you overload a static method in Java static method मतलब जिस method के आगए static keyword लगा जाएगा तो वह एक example हो जाएगा compile time polymorphism का कि जब हो compile करेंगे प्रोग्राम पे तो static keyword लगा है उस method का के तो कुछ functionalities हैं जो change नहीं होंगे static रहेंगे ठीक है तो होगया compile time polymorphism तो यह हमारे unit 2 था unit 1 में था इन चीज़ों को sort में बताया हुआ था unit 2 में structure भी बताया हुआ है कि कैसे उसको declare करते हैं syntax क्या है और कुछ additional points भी थे वह मैंने इसमें बताया हुआ हुआ है